Hello everyone, welcome back to HimachalSuccessBook. इस सेशन में हम 12 से 17 October 2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, उसके बाद नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, who has been sworn in as twenty sixth chief justice of Himachal Pradesh high court? Himachal Pradesh उच्च न्यायालय के छब्बीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? करेक्ट आंसर है option A, justice Mohammad Rafiq. आप देख सकते हैं इमेज में ये है justice Mohammad Rafiq. Option A correct answer है और ये हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के छब्बीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। इनसे पहले कौन थे? इनसे पहले थे वो थे acting chief justice R V Malimath, यानी कि रवि मल्लीमठ। इनकी ट्रांसफर कर दी गई है। अच्छा, अगर रेगुलर में पूछें तो रेगुलर में कौन थे? वो थे एल नारायण स्वामी। अगर ऐसा पूछें कि पच्चीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे तो वो एल नारायण स्वामी थे। अभी छब्बीसवें कौन बने हैं? वो बने हैं जस्टिस मोहम्मद रफ़ीक। और बीच में थे वो थे एक्टिंग चीफ जस्टिस, वो कौन थे? Justice R V Malimath. आप देख सकते हैं यहाँ पे इमेज में तो जो चीफ जस्टिस नए बने हैं मोहम्मद रफ़ीक, इन्हें शपथ दिलवाई जा रही है हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर द्वारा। याद रखिएगा, चीफ जस्टिस को शपथ कौन दिलाता है? गवर्नर। और गवर्नर को शपथ कौन दिलाता है? वो दिलाते हैं चीफ जस्टिस, जो भी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं, यानी कि ये एक दूसरे को शपथ दिलवाते हैं जब भी इनकी अपॉइंटमेंट की जाती है। इसके अलावा ये भी याद रखिएगा कि टोटल कोलिजियम में कितने जजेस हैं। टोटल नाइन ये जजेस हैं हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की कोलिजियम में, जिनमें कि सबसे इंपॉर्टेंट आपको बात ये याद रखनी है कि इसमें दो फीमेल जजेस हैं। एक है जस्टिस सबीना और दूसरी है जस्टिस ज्योत्सना रेवाल दुआ। और जस्टिस सबीना हाल ही में इन्हें हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट का जज बनाया गया है। इसके अलावा पूरे भारत में और भी हाई कोर्ट्स हैं जिनमें कि नए जजेस बनाए गए, चीफ जस्टिस बनाए गए, जैसे कि इलाहाबाद में, मेघालय में, तेलंगाना में, कलकत्ता में और मध्य प्रदेश में। जो हिमाचल के थे वो मध्य प्रदेश भेजे गए और जो मध्य प्रदेश के थे उन्हें हिमाचल ट्रांसफ़र किया गया। इन सभी का नाम भी याद कर लीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। Himachal Pradesh government will be setting up a central funded Murrah buffalo farm at which place? Himachal Pradesh सरकार के स्थान पर केंद्रीय वित्त पोषित मुर्रा भैंस फार्म स्थापित करेगी। तो कहाँ किया जाएगा? ये किया जाएगा ऊना के बरनोह में। याद रखिएगा, ऊना के बरनोह में केंद्र सरकार द्वारा फंडेड मुर्रा बुफेलो फार्म इसे इस्टेब्लिश किया जाएगा हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। और इसके लिए टोटल आउटले जो है वो तैयार किया गया है पाँच सौ छः दशमलव चार पाँच लाख का। और इसकी जो पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई हमारे हिमाचल प्रदेश के एनिमल हस्बेंड्री मिनिस्टर जो कि वीरेंद्र कंवर हैं उनके द्वारा दी गई। ये जो मुर्रा बुफेलो फार्म बनाया जाएगा इसमें जेनेटिक अपग्रेडिंग की जाएगी और जो डेयरी एक्सटेंशन सर्विसेज हैं वो सारी सारी प्रोवाइड की जाएंगी और हाई क्वालिटी फर्टाइल बुफेलो यहाँ पर प्रोड्यूस किए जाएंगे और मुख्य रूप से डिजीज़ फ्री बोविन स्पीसीज यहाँ पे प्रोड्यूस की जाएंगी। और जो ये प्रोजेक्ट है इसके लिए मुर्रा बुफेलो फार्म को सेटअप करने के लिए Himachal Pradesh livestock and poultry development board इसे इस्टेब्लिश करेगा। तो ये याद रखिएगा कि ऊना के बरनोह में हिमाचल प्रदेश में मुर्रा बुफेलो फार्म इसे इस्टेब्लिश किया जाएगा।
और ये भी याद रखिएगा कि ये सेंट्रल फंडेड है। बात करें इसके मेन एम की कि मेन एम इसमें क्या है, तो इसमें हाई यील्डिंग काव्स जो हैं वो उत्पन्न करवाए जाएंगे और पूरे भारत में इन्हें भेजा जाएगा ताकि ओवरऑल मिल्क प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज़ हो सके, क्योंकि डेयरी इंडस्ट्री के लिए और पूरे भारत में मिल्क की कंजप्शन जो है, मिल्क की डिमांड जो है बढ़ चुकी है। इसके अलावा ये जो मुर्रा ब्रीड है भैंसों की, इन्हें जो है नेशनली रिकॉग्नाइज किया गया है एज ए इंडिजिनस स्पीसीज, यानी कि हमारी देसी नस्ल के रूप में भी इन्हें रिकॉग्नाइज किया गया है। और रिकॉग्नाइज कौन करता है? वो करता है National Bureau of Animal Genetic Resources. याद रखिएगा किसके द्वारा इन्हें रिकॉग्नाइज किया जाता है कि ये इंडिजिनियस यानी कि देशी नस्ल है या नहीं है, तो National Bureau of Animal Genetic Resources इनके द्वारा इन्हें रिकॉग्नाइज किया जाता है। और ये कहाँ पर है? ये है हरियाणा के करनाल में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा पूरे भारत में छः लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ जो हैं वो बुफेलो हैं, जिनमें से कि हिमाचल प्रदेश में 55% बुफेलोज हैं। ये भी याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा जो National Bureau of Animal Genetic Resources है जो कि करनाल में है, इसके डायरेक्टर हैं doctor B P Mishra. Parab Pathania who belongs to Kullu district is associated with which sport? Parab Pathania जो कुल्लू जिले से संबंधित हैं किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये किक बॉक्सिंग से जुड़े हुए हैं। देखिए न्यूज़ में क्यों है, तो परब पठानिया जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के भुंतर सब डिवीजन के कटौगी विलेज के रहने वाले हैं, कतौगी विलेज के रहने वाले हैं और ये किक बॉक्सिंग खेल से जुड़े हुए हैं, किक बॉक्सिंग खेल खेलते हैं। तो इटली में आयोजित होने वाली वाको किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में इनकी सिलेक्शन हुई है और ये कंट्री को वहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे। A 3-day hockey Himachal Junior Championship was held at which place? तीन दिवसीय हॉकी हिमाचल जूनियर चैंपियनशिप का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो कहाँ किया गया? तो ये चंबा के चौगान में किया गया। याद रखिएगा चौगान ये जो ग्राउंड है ये चंबा में है, मेन चंबा में स्थित है। तो चंबा के चौगान में हॉकी हिमाचल जूनियर चैंपियनशिप का आयोजन किया गया। Which helpline number has been launched by Election Department Himachal Pradesh for disabled voters for the by election on October 30? चुनाव विभाग हिमाचल प्रदेश द्वारा 30 अक्टूबर को होने वाले उपचुनाव के लिए विकलांग मतदाताओं के लिए कौन सा हेल्पलाइन नंबर शुरू किया गया है? तो कौन सा नंबर है? ये है 1950। तो जो भी विकलांग मतदाता हैं, विकलांग यानी कि जो दिव्यांग मतदाता हैं, उनकी हेल्प के लिए एक हेल्पलाइन नंबर शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश के इलेक्शन डिपार्टमेंट द्वारा, तो वो है 1950। इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट is Sutlej Jal Vidyut Nigam Limited has recorded a how much gross profit before tax during 2020-21? Sutlej Jal Vidyut Nigam Limited ने 2020-21 के दौरान कर से पहले कितना सकल लाभ दर्ज किया है? कर से पहले यानी कि टैक्स सबमिट करवाने से पहले का जो उनका प्रॉफिट बन रहा है वो कितना बन रहा है फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के लिए? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी दो हज़ार एक सौ अड़सठ दशमलव छः सात करोड़ रुपए। तो इतना ही याद रखिएगा कि इस बार जो है सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड इनका हाईएस्ट एवर ग्रॉस प्रॉफिट रहा, तो ये कितना रहा? दो हज़ार एक सौ अड़सठ दशमलव छः सात करोड़ रुपए। और ये फाइनेंशियल ईयर 2020-21 की बात की जा रही है। इसके अलावा पिछले वर्ष जो उनका प्रॉफिट था वो अब इंक्रीज हो गया है, इसीलिए इनका इस बार हाईएस्ट रहा। बात करें सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड की, वर्ष 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है शिमला में और इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर है नंदलाल शर्मा, इनका नाम भी याद रखिएगा।
Which village of Una district would be developed as bamboo village at the cost of rupees one point one seven crore? Una जिले के किस गांव को एक दशमलव एक सात करोड़ रुपए की लागत से बांस गांव के रूप में विकसित किया जाएगा? तो कौन सा गांव है ये? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बाउल। याद रखिएगा जो बाउल गांव है ये ऊना डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और इसे बैम्बू विलेज के रूप में डेवलप किया जाएगा। इसके अलावा ऑप्शन बी और ऑप्शन सी ये जो विलेज है ये ऊना डिस्ट्रिक्ट में ही है और हाल ही में यहाँ पर दालचीनी प्लांटेशन अभियान शुरू किया गया था। तो याद रखिएगा कोलीन और तनोह ये दो विलेज हैं, यहाँ पर दालचीनी प्लांटेशन अभियान भी शुरू किया गया था। तो जो हमारे रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं वीरेंद्र कंवर, उनके द्वारा अनाउंसमेंट की गई कि ऊना डिस्ट्रिक्ट के बॉल विलेज को बैम्बू विलेज के रूप में डेवलप किया जाएगा और लगभग एक दशमलव एक सात करोड़ की लागत से इसे बैम्बू विलेज के रूप में डेवलप किया जाएगा। इसके लिए इन्होंने बैम्बू इंडिया एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ इन्होंने वर्चुअल मीटिंग की और वहाँ पे पूरी की पूरी बात डिसाइड की गई। इसके अलावा इस बाउल विलेज में एक पायलट प्रोजेक्ट भी चलाया गया है जिसका नाम है बैम्बूना। बैम्बूना नाम का एक पायलट प्रोजेक्ट भी चलाया गया है जिसके अंतर्गत यहाँ पे चेक किया जा रहा है कि बैम्बू के प्रोडक्ट जो है यहाँ पे बनाए जा सकते हैं या नहीं बनाए जा सकते। इसके बाद यहाँ पे डिसाइड किया गया कि इसे बैम्बू विलेज बनाया जाएगा। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऊना डिस्ट्रिक्ट का जो बाउल विलेज है उसे बैम्बू विलेज के रूप में विकसित किया जाएगा। यहाँ पर बैम्बू से रिलेटेड जो प्रोडक्ट हैं वो सारे सारे हैंडमेड बनाए जाएंगे, जैसे कि toothbrush, mobile phone stand, pen stand, drinking straws, soap cases, earbuds और जितने भी बैम्बू से प्रोडक्ट बन सकते हैं वो सारे के सारे बनाए जाएंगे। और जो बैम्बू इंडिया कंपनी है इनके द्वारा हंड्रेड परसेंट इनकी मार्केटिंग की जाएगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो याद रखिएगा कि जो बैम्बू विलेज है वो ऊना के बॉल विलेज को बनाया जाएगा। Himachal Pradesh police will introduce which register number in all police stations to monitor drug smugglers. Himachal Pradesh police नशा तस्करों पर नजर रखने के लिए सभी थानों में कौन सा रजिस्टर नंबर शुरू करेगी? Correct answer option B, register number twenty nine. तो हिमाचल प्रदेश पुलिस द्वारा डिसाइड किया गया है कि एक नवंबर से हिमाचल प्रदेश के जितने भी पुलिस स्टेशन है वहाँ पर रजिस्टर नंबर ट्वेंटी नाइन एक शुरू किया जाएगा। जितने भी नशा तस्कर हैं, ड्रग ट्रैफिकर्स हैं, उनकी सारी सारी डिटेल इस रजिस्टर में रखी जाएगी, इतना ही याद रखिएगा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश पुलिस के जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं वो हैं Sanjay Kundu. The state level women's boxing championship was held at which place on October 15 and 16? राज्य स्तरीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन 15 व 16 अक्टूबर को किस स्थान पर हुआ था? तो कहाँ हुआ था? तो ये हुआ मणिकर्ण में। मणिकर्ण जो है वो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। तो याद रखिएगा state level women boxing championship जो है वो मणिकर्ण में हुई और ये हुई 15 और 16 अक्टूबर को। इसमें शिमला, ऊना, हमीरपुर, बिलासपुर, सोलन, मंडी, किन्नौर, लाहौल स्पीति और कुल्लू इन सभी की टीमों ने पार्टिसिपेट किया। और 21 अक्टूबर को हरियाणा के हिसार में जो है वो नेशनल टूर्नामेंट होगा, जिसके लिए जो टीम है वो जो स्टेट लेवल बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुई यहीं से ही सिलेक्ट की जाएगी।
To mark Azadi ka Amrit Mahotsav on the seventy fifth anniversary of independence, which postal department released my stamp with a photo of local freedom fighter Saudagar Mal. देखिए, एक पोस्टल डिपार्टमेंट है हिमाचल प्रदेश का, उन्होंने एक स्टैंप लॉन्च की है जिसके अंतर्गत इस स्टैंप पे एक लोकल फ्रीडम फाइटर है जिनका नाम है सौदागर मल, उनकी तस्वीर को लगाया गया है और ये सब किया गया आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए। तो कौन सा पोस्टल डिपार्टमेंट है जिनके द्वारा ये स्टैंप रिलीज़ की गई है? तो ये रिलीज़ की है पोस्टल डिपार्टमेंट चंबा ने, याद रखिएगा। और ये जो लोकल फ्रीडम फाइटर हैं सौदागर मल, इनका नाम भी याद रखिएगा और ये भी याद रखिएगा इनकी फ़ोटो की जो स्टैंप जो है वो पोस्टल डिपार्टमेंट चंबा इनके द्वारा लॉन्च की गई है। Where is Career Point University which has recently signed a MOU with Himachal Pradesh University Shimla? Career Point विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है जिसने हाल ही में हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो कहाँ पर है ये? है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट के भोरंज में स्थित है कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी और इन्होंने हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला के साथ एक एमओयू साइन किया गया है। एमओयू जो है ये एकेडमिक कोऑपरेशन और रिसर्च को एनकरेज करने के लिए किया गया है। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला के जो वाइस चांसलर हैं वो है प्रोफेसर सिकंदर कुमार और जो कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी है हमीरपुर के भोरंज में स्थित है, इसके जो वाइस चांसलर हैं वो हैं K S Verma. In which district the thirty first national sub junior under fourteen boys and girls kho kho tournament will be held? इकतीसवां राष्ट्रीय सब जूनियर अंडर चौदह लड़कों और लड़कियों का खो खो टूर्नामेंट किस जिले में आयोजित किया जाएगा? तो कहाँ किया जाएगा? तो ये ऊना में आयोजित किया जाएगा। Which campaign has been started in 204 panchayats of Kullu district to accomplish five major development works above rupees 5 lakh in each panchayat in one year? देखिए, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट की 204 पंचायतों को सिलेक्ट किया गया है और वहाँ पर पांच विकास कार्यों को, और ये पांच विकास कार्य जो हैं पाँच लाख रुपए से ऊपर के होंगे, इन्हें एक वर्ष में पूरा किया जाएगा। तो कौन से कैंपेन के अंतर्गत ये पांच विकास कार्य किए जाएंगे? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, एक साल पांच काम। तो इस प्रोजेक्ट का नाम याद रखिएगा, इस कैंपेन का नाम याद रखिएगा। तो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट की 236 पंचायतों में से 204 पंचायतों को सिलेक्ट किया गया है और इन पंचायतों में पाँच लाख रुपए से अधिक के पांच मेजर डेवलपमेंट वर्क यानी कि पांच मुख्य विकास कार्यों को किया जाएगा और इन्हें एक वर्ष में किया जाएगा। और किस कैंपेन के अंतर्गत किया जाएगा? तो ये किया जाएगा एक साल पाँच काम, इस कैंपेन के अंतर्गत किया जाएगा। और इसमें जो है मुख्य रूप से जो रूरल एरिया है उन्हें डेवलप किया जाएगा। इसमें irrigation system, solid waste disposal plant, Panchavati park, rural halt, self help group building, model anganwadi centre, sports ground, Moksha Dham, rejuvenation of natural resources और वाटर स्टोरेज टैंक, इस तरह के डेवलपमेंट वर्क किए जाएंगे। डिस्कस करते हैं नेशनल और international current affairs. First question is, उस संगठन का नाम बताइए जिसे हाल ही में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकियों को बढ़ावा देने के लिए यानी कि स्पेस टेक्नोलॉजी को बूस्टअप करने और अंतरिक्ष मामलों पर एक स्वतंत्र एजेंसी के रूप में कार्य करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू किया गया। तो कौन सी एजेंसी है? तो इसका नाम है Indian Space Association. Correct answer है option four, Indian Space Association.
हाल ही में किस संगठन ने अपने उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए इसरो के पीएसएलवी और जीएसएलवी एम के थ्री का उपयोग करने के लिए न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? तो कौन सी कंपनी है? तो ये है वन वेब। इसका नाम याद रखिएगा, वन वेब जो है एक वेंचर है जिसे बैक किया गया है भारती एयरटेल द्वारा और इन्होंने न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ एक एग्रीमेंट किया है। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ये कमर्शियल आर्म है इसरो की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा। तो वन वेब जो है पीएसएलवी ये जो जिसकी फुल फॉर्म है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और GSLV geosynchronous satellite launch vehicle M K three इनको यूज़ करेगा और अपने सैटेलाइट लॉन्च करेगा। कौन करेगा? वन वेब, याद रखिएगा ये अपने सैटेलाइट लॉन्च करेगा इनके जरिए। बात करें न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की, 6 मार्च 2019 को इसकी स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट है, हेडक्वार्टर है इसका बेंगलुरु में और इसके सीएमडी भी इंपॉर्टेंट है जो कि हैं G Narayanan. What is the name of naval exercise for which India has invited 46 Indian Ocean region countries to participate in and that is planned to be held at Visakhapatnam in February 2022? देखिए फरवरी 2022 में विशाखापट्टनम में एक नेवी की एक्सरसाइज होगी जिसमें कि 46 देशों को आमंत्रित किया गया है। तो कौन सी ये एक्सरसाइज है? इसका नाम है एक्सरसाइज मिलान। याद रखिएगा अभी फरवरी 2022 में होगी और इसके लिए 46 कंट्रीज़ को इन्वाइट किया गया है और ये कहाँ होगी? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में, ये याद रखिएगा। पहली बार हुई थी वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में। बात करें इंडियन नेवी की, सबसे पहले बात करते हैं हमारी आर्म फोर्सेज की। तो आर्म्ड फोर्सेज के कमांडर इन चीफ कौन होते हैं? हमारे राष्ट्रपति। राष्ट्रपति कौन है? हमारे रामनाथ कोविंद। इसके अलावा जो हमारी इंडियन नेवी है उसके जो चीफ है यानी कि चीफ ऑफ नेवल स्टाफ वो है admiral Karambir Singh. Which organisation recently signed an MOU with Water Sanitation and Hygiene Institute, इसे शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं WASH Institute, for septage management and capacity building in faecal sludge. तो किसने साइन किया है एमओयू? ये किया है national mission of clean Ganga. याद रखिएगा national mission of clean Ganga ने जो वॉश इंस्टीट्यूट है उसके साथ मल कीचड़ में सेप्टेज प्रबंधन और क्षमता निर्माण के लिए एक एमओयू साइन किया है। इसके अलावा ये भी याद रखिएगा जो हमारा नमामि गंगे प्रोग्राम है उसका ऑफिशियल मैस्कॉट हाल में हाल ही में लॉन्च किया गया था। कौन है? वो है चाचा चौधरी। ये ऑफिशियल मैस्कॉट यानी कि शुभंकर बनाया गया है। और जो चाचा चौधरी है इसे किसने बनाया था? मशहूर कार्टूनिस्ट प्राण कुमार शर्मा द्वारा इसे बनाया गया था वर्ष 1971 में। और किस मैगजीन के लिए बनाया गया था? तो हिंदी मैगजीन है लोटपोट, उसके लिए ये करेक्टर बनाया गया था। Which of the following points are correct with respect to 2021 world wrestling championship? तो 2021 की जो वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप हुई, इन सभी पॉइंटों में से कौन से ऐसे पॉइंट हैं जो कि सही हैं इस चैंपियनशिप के रिगार्डिंग? सबसे पहला पॉइंट है 2021 की जो वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप जो हुई वो ओस्लो के नॉर्वे में हुई, तो ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि ऑप्शन ये जो ए पॉइंट है ये करेक्ट है। दूसरा है अंशु मलिक, ये फर्स्ट इंडियन वुमेन बनी है जिन्होंने कि सिल्वर मेडल जीता है 2021 की ये चैंपियनशिप हुई और कौन सी कैटेगरी में? 57 केजी की कैटेगरी की बात हो रही है, तो ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है। थर्ड है सरिता मोर, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है 59 केजी की कैटेगरी में, ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है। यानी कि ये तीनों के तीनों पॉइंट बिल्कुल सही हैं। करेक्ट आंसर है option four all A B C. तो ये तीनों के तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद रखिएगा, इसलिए क्वेश्चन में एडअप किए गए थे। इसके अलावा जो ये वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप हुई, ये सेवनटीन एडिशन था इसका, जो कि नॉर्वे के ओस्लो में आयोजित की गई। बात करें नॉर्वे की, नॉर्वे के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं इरना सोलबर्ग और कैपिटल है ओस्लो, जहां पर कि ये वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप आयोजित की गई और करेंसी है kroner. Which country topped the medal tally of 2021 International Shooting Sports Federation Junior World Championship that was held in Lima, Peru? देखिए पीरा पेरू के लीमा में International Shooting Sports Federation Junior World Championship हुई 2021 की, उसमें मेडल टैली में किसने टॉप किया है? तो ये शूटिंग की चैंपियनशिप हुई, इसमें मेडल टैली में किसने टॉप किया है? तो टॉप किया है इंडिया ने। याद रखिएगा इंडिया ने इसमें टॉप किया है। तो टोटल कितने मेडल हैं इंडिया के पास? इंडिया के पास है 43 मेडल, इसमें 17 गोल्ड है, 16 सिल्वर है और 10 जो ब्रॉन्ज है। याद रखिएगा टोटल भी 43 है और इसमें गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज तीनों को भी याद रखिएगा। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, एक है धनुष श्रीकांत। धनुष श्रीकांत ये इंडिया के पहले और वर्ल्ड के एकमात्र शूटर ऐसे बन गए जिन्होंने कि गोल्ड मेडल जीता है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए बने, ये गोल्ड मेडल किस बेसिस पे जीता इन्होंने, ये जो है हियरिंग और स्पीच इम्पेयरमेंट है, यानी कि सुनने और बोलने में ये बाध्य हैं और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो इन्होंने अपनी इस बाध्यता की वजह से भी एक उपलब्धि प्राप्त की, तो ये भी याद रखिएगा। What is the rank of India as overall coal reserve in the world in October 2021? October 2021 में विश्व में समग्र कोयला भंडार के रूप में भारत का स्थान क्या है? चौथे स्थान पर इंडिया है कोल रिजर्व के बेसिस पर। इसके अलावा इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर, कंज्यूमर और प्रोड्यूसर है कोल का। और अगर रिजर्व की बात की जाए, भंडार की बात की जाए तो चौथे नंबर पर है। इंडिया मुख्य रूप से इंपोर्ट कहाँ से करता है? इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका से। Who has been appointed as adviser to prime minister Narendra Modi? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कौन है ये? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है अमित खरे। अमित खरे ये हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इन्हें एडवाइजर बनाया गया है। Next is which of the following bank has announced in October 2021 to launch micro ATMs across India? October 2021 में एक बैंक ऐसा है जो कि माइक्रो एटीएम पूरे भारत में लॉन्च करेगा, तो कौन सा बैंक है ये? ये है Kotak Mahindra bank. Option D correct answer है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात थी याद रखिएगा, जैसे कि इसके एम डी एंड सी ओ है उदय कोटक, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में जो कि महाराष्ट्र में है और 2003 में इसकी स्थापना की गई थी। ये थी हमारी डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए HIMACHALSUCCESSBOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.